नमस्कार आप देख रहे हैं YIS News राष्ट्रिय शेक्षिकी महासंवी जनपद मुरादाबाद ने मुरादाबाद के प्रतिष्थित बालिका विद्याले जेयार अग्रवाल कन्या इंटर कॉलेज मुरादाबाद में भारत रतन डॉक्टर भीमराव अंबेदकर जी की जयनती पर शेक्षिकी उन्नयन गोष्थी का आयोजन कर महामानव डॉक्टर भीमराव अंबेदकर जी के आदर्श विचारों प्रकाश डालते हुए उन्हें श्रिधा सुमन अर्पित किये इवन शेक्षिकी उन्नयन में उत्कृष्ट योगदान करने वाली दो डर्जन से भी अधिक शिक्षिकाउं को प्रशस्ती पत्र देकर अभिनंदन किया गया भारत रत्न डॉक्टर भीमराव अंबेदकर जी की जयंती के पावन अवसर पर आयोजित शेक्षिकी उन्नयन गोष्टी को संबोधित करते हुए राष्ट्रिय शेक्षिकी महासंध उत्तर प्रदेश के प्रदेश उपाध्यक्ष जोगेंदर पाल सिंग ने कहा भीमराव अंबेदकर जी का जीवन पूरे संसार के जन जन के लिए प्रेरना का स्रोथ है हमें उनके द्वारा बताई गए मार्ग पर चल कर समाजवर आश्ट्र को सामाजिक सम्रस्ता की ओर प्रशस्त करना चाहिए शेक्षी की उन्नयन गोष्ठी को संबोधित करते हुए जे आर कन्या इंटर कॉलेज मुरादाबाद की प्रधानाचारिय श्रीमती आर्ती गोयल ने कहा की बाबा साहब भारत रतन डॉक्टर भीमराव अंबेरकर जी का पूरा जीवन हमें विशम परिस्तितियों में संधर्ष करने एवं सफलता के उचतम शिखर तक अपने ज्यान एवं दक्षता के माध्यम से पहुँचने की प्रेरना देता है शेक्षी की उन्नायन गोश्टी में मुख्य वक्ता प्रदेश उपाध्यक्ष जोगेंद्र पाल सिंग, कार्यक्रम अध्यक्ष प्रधानाचार्य आर्ती गोयल, ने प्रवक्ता रेखारानी, कामना शर्मा, नीता रानी, सुमन लता, प्रीती कुमारी, निशा शर्मा, पूनम त्यागी, जियोती सक्सेना, निदी शर्मा, नमिता अग्रवाल, कंचन गुपता आदी शिक्षिकाओं का अभिनंदन पत्र भेट कर उनका अभिनंदन किया। शेक्षी की उन्नयन गोश्थी में दर्जनों शिक्षिकाओं ने प्रतिभाग कर शेक्षी की उन्नयन का संकल्प लिया भारत रत्न बावा साहब डॉक्टर भीम्राव अंबेटकर जी की जहिंति के पावन अफसर पर रास्टी सेक्षिक महासंग उतर प्रदेश जन्पद मुरावाद मादमिक संबर्ग ने आज मुरावाद के वालिका सिक्षा के छेत्र में अतिन प्रतिश जेति जियार अग्रवाल कन्या अंटर कालिज मुरावाद में एक सेक्षिक उन्नयन गोश्ठी का आईजन कर बावा साहब डॉक्टर भीम्राव अंबेटकर जी को सरदा सुमन अर्पित किये एवं सेक्षिक उन्नयन में उत्करस्ट योगदान देने वाली दो दर्जन से भी अधिक सिक्षिगाओं का प्रसस्ती पत्र देकर अविनन्दन किया गया